हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं Rohit Singh, you are watching my official YouTube channel for SSC for better preparations. UP B.Ed प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए हम लोग जीके का ऑल इंडिया टेस्ट करते हैं मॉर्निंग में 10 बजे, जिसमें हम आपसे 10 क्वेश्चन पूछते हैं। आपको कम से कम 6 क्वेश्चन करेक्ट करना होता है। 6 क्वेश्चन करेक्ट करने का मतलब कि आपका 60% मार्क्स आपको मिला है, जो कि इनफ है यूपी b.ed entrance exams को क्वालिफाई करने के लिए और एक अच्छी सरकारी सीट लेने के लिए। ठीक है, आइए देखते हैं आज के कुछ क्वेश्चंस। पहला ही क्वेश्चन पूछ रहा है कि न्याय सूत्र किसने लिखा था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं इस तरीके का। न्याय सूत्र किसने लिखा था? माय डियर फ्रेंड्स, न्याय सूत्र लिखा था गौतम ने। ठीक है, ऑप्शन सेकंड आपका ठीक है। गौतम का पूरा नाम क्या है? अक्षपाद गौतम। इनके द्वारा रचित न्याय सूत्र एक प्राचीन मतलब पुरानी भारतीय संस्कृत ग्रंथ है। ठीक है, संस्कृत ग्रंथ है, भारतीय संस्कृत ग्रंथ है, प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथ है। अक्षपाद गौतम के द्वारा लिखी गई थी न्याय सूत्र। ऑप्शन नंबर सेकंड क्लियर। आइए मूव करते हैं नेक्स्ट। मसाई, आपको देखने को ऐसा क्वेश्चन कभी ना कभी आपको डेफिनेटली मिलने वाला है, क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। मसाई निम्न में से किस देश की जनजाति है? माय डियर फ्रेंड्स, मसाई दक्षिण केन्या, ठीक है, दक्षिण केन्या और उत्तरी तंजानिया में रहने वाले निवासी हैं। तो या तो आपका केन्या ऑप्शन में रहेगा या तो तंजानिया रहेगा, तो दोनों ऑप्शन में नहीं रहेगा। ठीक है, एक ऑप्शन में मिलेगा आपको। दक्षिणी केन्या और उत्तरी तंजानिया के निवासी को हम लोग मसाई कहते हैं। ठीक है, और यह एक गैर यहूदी समूह है। और ये लोग क्या कहते हैं, अफ्रीका के जो बहुत सी झील हैं, महान झील हैं, जो कि पुरानी झील है, वहाँ पर कई जगहों पर ये लोग निवास स्थान अपना बनाकर और अपने तरीके से वहाँ पर रहते। क्लियर हुआ? नाइन में से कौन से किससे संबंधित है पेसमेकर? पेसमेकर संबंधित है आपका हृदय से। अच्छा, इसका काम क्या होता है? यह एक छोटा सा उपकरण होता है जिसका काम होता है हृदय की गति को नियंत्रित करना, मतलब हमारे हार्ट के बीट को नियंत्रित करना, उसको समझना, ठीक है, काउंट करना। तो यह एक प्रकार का यंत्र है, एक छोटा उपकरण है जो कि हमारे हृदय के हार्ट बीट को नियंत्रित करता है। ठीक है, ऑप्शन सी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, हीमोग्लोबिन मुख्य घटक है। एग्जाम में पूछा गया कई बार, रिपीटेड क्वेश्चन है। हीमोग्लोबिन किसका मुख्य घटक है? आरबीसी का, आरबीसी रेड ब्लड सेल्स। ठीक है, क्लियर हुआ।
चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फ्रांसीसी क्रांति का नारा क्या था? अच्छा, ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, फ्रांसीसी क्रांति कब हुआ था, तो सत्रह सौ नवासी में, ठीक है। एक याद ये, ये याद रखना है, मैंने पूछा भी था आपसे और ये आता भी एग्जाम में। सो सेवनटीन एटी नाइन में फ्रांसीसी क्रांति हुआ था, फ्रांस की क्रांति हुआ था। तो उसमें फ्रांस की क्रांति में नारा क्या था माय डियर फ्रेंड्स, पूछ ये रहा है फ्रांसीसी क्रांति का नारा क्या था। नारा था स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। इन तीन शब्द से आपको कुछ याद आ रहा है? डेफिनेटली ये तीनों शब्द का प्रयोग हम लोगों ने भारतीय जो संविधान हुआ था उसमें यूज किया था। मतलब उन्नीस सौ पचास में जब हमारा संविधान तैयार हुआ तो प्रस्तावना में इन शब्दों को शामिल किया गया था। कौन कौन से शब्द थे? स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। ऑलराइट, सो याद रखेंगे। नाउ नेक्स्ट देखते हैं थर्टी थ्री, भारत में कॉफी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र कौन सा है? सबसे उपयुक्त क्षेत्र कौन सा है? सिंधु गंगा घाटी, ब्रह्मपुत्रा घाटी, कच्छ का रण, दक्षिणी पठार। ये क्वेश्चन आप लोग ऑल टाइम याद रखना। भारत में कॉफी की खेती के लिए सबसे जो उपयुक्त क्षेत्र है वो है दक्षिणी पठार, ठीक है। दक्षिणी पठार सबसे ज्यादा यूजफुल है। और कौन-कौन से राज्य इसमें आते हैं, दक्षिणी पठार के क्षेत्र में कौन-कौन से राज्य आते हैं इसको भी समझ लेते हैं। तो पहला चीज आप याद, याद रखेंगे कर्नाटक, ठीक है। कर्नाटक राज्य दक्षिणी पठार के क्षेत्र में आता है। कर्नाटक हो गया आपका, केरल हो गया और आपका तमिलनाडु हो गया, ठीक है। ये तीन राज्य दक्षिणी पठार के क्षेत्र में आते हैं और कॉफी के उत्पादन में भी इनका योग्य है, ठीक है, योगदान है, ठीक है। सो ऑप्शन फोर दक्षिणी पठार। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं एंजाइम्स क्या है। प्रोटीन, खनिज तेल, वसा। एंजाइम क्या होता है? एंजाइम क्या होता है? यह एक प्रकार का आपका क्या है भाई, प्रोटीन है, ठीक है। एंजाइम एक जैविक अणु प्रोटीन है। क्लियर हुआ? ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। चलिए मूव कर रहे हैं नेक्स्ट। सितारों की दूरी किससे मापी जाती है? सितारों की दूरी किससे मापी जाती है? प्रकाश वर्ष। ऑप्शन फोर नंबर क्वेश्चन, ठीक है, ऑप्शन फोर आपका करेक्ट है, प्रकाश वर्ष। चलिए मूव करते हैं। अब बताइए इसका फुल फॉर्म, ए एल यू का पूर्ण नाम क्या है? ए एल यू का पूर्ण नाम है, ये रिपीट होगा डेफिनेटली। एक क्वेश्चन तो आपका फुल फॉर्म से पूछेगा पूछेगा कंप्यूटर्स का। सो, इसका होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, याद रखेंगे dear friends, arithmetic logic unit A L U, ठीक है।
और कभी-कभी आपसे सीपीयू भी पूछ लेता है, तो सीपीयू का आप लोग कमेंट करके बताओगे, सीपीयू, ठीक है, सीपीयू का फुल फॉर्म आप लोग कमेंट करेंगे। आइए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा किला अकबर ने बनवाया? भाई अकबर ने कौन सा किला नहीं बनवाया, क्वेश्चन ये कह रहा है, ठीक है, कौन सा किला अकबर ने नहीं बनवाया? तो को अकबर ने आगरा का किला बनवाया, लाहौर का किला बनवाया, इलाहाबाद का किला का निर्माण करवाया था। तो बचा क्या ऑप्शन में आपका ग्वालियर का किला। तो ग्वालियर का किला अकबर ने नहीं बनवाया था, ठीक है, क्लियर हुआ? आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस फोर्ट का निर्माण किसने करवाया, क्वेश्चन ये भी दिमाग में आ रहा होगा। माय डियर फ्रेंड्स, इसको बनवाया था मान सिंह तोमर ने, ठीक है, मान सिंह तोमर, याद रखेंगे ग्वालियर का किला बनवाया था मान सिंह तोमर ने, 8वीं शताब्दी की ये बात है, ओके, मध्य प्रदेश में है ग्वालियर किला, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। और आउट ऑफ 10 क्वेश्चन अगर यहाँ तक पहुंच पाए हैं आप और वीडियो आपको कुछ क्वेरीज है, and thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।